Muttiah Muralitharan एक ऐसा गेंदबाज जो गेंद को जादू की तरह घुमाता था। टेस्ट और वनडे क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले मुथैया Muralitharan की कहानी काफी ज्यादा दिलचस्प है। मुथैया Muralitharan को अपने करियर के शुरुआती दिनों में जिन चीजों का सामना करना पड़ा उसके बारे में कल्पना करना भी आपको कंपा सकता है। ये बात बेहद कम लोग जानते हैं कि मुथैया Muralitharan का करियर बर्बाद करने के लिए ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट ने घिनौनी चाल चली थी। मुथैया Muralitharan इस कहानी में शामिल तो हैं, लेकिन वो इस कहानी के हीरो नहीं हैं। इस कहानी के हीरो हैं अर्जुन राणातुंगा, जिन्होंने मुथैया Muralitharan को बचाने के लिए अपना पूरा करियर दांव पर लगा दिया था। कहानी है 1995 की। मुथैया Muralitharan ने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट में प्रवेश किया था और डैरल हेयर अंपायरिंग कर रहे थे। उस वक्त एक नियम था कि गेंदबाज गेंदबाजी करते वक्त अपना हाथ झुका नहीं सकता था, लेकिन इस बात को जज ऑन फील्ड अंपायर को ही करना होता था। बस यहीं से शुरू हुआ था बवाल। डैरल हेयर ने Muralitharan के एक्शन को लेकर नो बॉल देना शुरू कर दिया। मुथैया Muralitharan कोई भी गेंद फेंकते डैरल हेयर नो बॉल दे देते। दरअसल नो बॉल दे देकर Muralitharan का करियर खत्म करने की कोशिश की जा रही थी। अर्जुन राणातुंगा, जो उस वक्त श्रीलंका के कप्तान थे, उन्होंने परेशान होकर Muralitharan को दूसरे छोर से गेंदबाजी करने के लिए कहा। इस पर अंपायर ने यह घोषित कर दिया कि भले ही वो अंपायरिंग ना कर रहे हों, लेकिन फिर भी वो नो बॉल तो देंगे ही। मैच खत्म होने के बाद श्रीलंकाई खिलाड़ियों ने अंपायर डैरल हेयर से बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट बोर्ड ने ऐसा नहीं होने दिया। इसके बाद अगले कुछ मैचों में जब दूसरे ऑस्ट्रेलियाई अंपायर आए, तब उन्होंने भी मुथैया Muralitharan के साथ ठीक ऐसा ही किया, मतलब उनकी हर बॉल को नो बॉल देना शुरू कर दिया। दरअसल हाथ मोड़ने वाला मुरली के एक्शन पर पहले बवाल था, लेकिन बाद में अंपायर ने उनके लेग ब्रेक पर भी नो बॉल बोलना शुरू कर दिया। कुछ साल बाद महान ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज सर डॉन ब्रैडमैन ने इन दोनों अंपायरों की अंपायरिंग को महाखराब अंपायरिंग कह डाला था। Muralitharan के एक्शन को आईसीसी ने पूरी तरह से सही ठहरा दिया था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड और मीडिया Muralitharan के एक्शन के पीछे ही पड़ गया था और उन्हें चक्कर तक कह डाला था। इसके बाद एक अन्य सीरीज में 1999 में एक बार फिर अंपायर थे ऑस्ट्रेलियाई एमरसन।
और उन्होंने मुरली की गेंदों को नो बॉल देना शुरू कर दिया। आईसीसी के क्लियर कर देने के बावजूद ऑस्ट्रेलियाई अंपायर द्वारा ऐसी अंपायरिंग देखकर अर्जुन राणातुंगा के सब्र का बांध टूट गया और वो अंपायर से भिड़ गए। लेकिन अंपायर एमरसन आईसीसी के नियमों तक को मानने के लिए तैयार नहीं थे, जिसके बाद अर्जुन राणातुंगा ने विपक्षी टीम इंग्लैंड से हाथ मिलाया और पूरी श्रीलंका टीम को लेकर मैदान के बाहर जाने लगे। मैच रेफरी जिसके बाद दौड़कर नीचे आए और ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका बोर्ड के साथ बातचीत करने के बाद अर्जुन राणातुंगा को यह समझाने की कोशिश की कि मुरली अब केवल लेग ब्रेक गेंद डाल सकते हैं और अंपायर एमरसन नो बॉल नहीं देंगे। लेकिन अर्जुन राणातुंगा मानने को तैयार नहीं थे। वो अड़ गए कि मुरली जैसे गेंद डालना चाहेगा वैसे डालेगा। अर्जुन राणातुंगा ने बेझिझक मुरली को अंपायर एमरसन के छोर से गेंदबाजी करने के लिए कहा, मानो वो कहना चाह रहे हो कि जो करना है कर लो, देखता हूं कि आप मुरली को कैसे रोकते हो। अर्जुन राणातुंगा पर इसके बाद 6 मैच का बैन लगा दिया गया। अर्जुन राणातुंगा के इस रवैये ने Muralitharan के करियर को बचा लिया और दुनिया को नायाब हीरा दिया।